तो दोस्तों आपका स्वागत है आज की इस नई वीडियो में आज मैं कुछ अलग दिखाऊंगा इस वीडियो में कोई मूवी एक्स्प्लिनिशन नहीं है इस दुनिया में कई बार लोगों के साथ अजिब घटनाएं घटती है जिनका कोई वेग्यानिक अस्तित्व नहीं होता और कुछ ऐसी गटनाएं अनजाने में कैमेरे में कैद हो जाती है और आजम ऐसी वीडियो फुटेजिस को देखने वाले है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगी और जो लास्ट वाली फुटेज है वो तो बहुत ही ज़ादा डरावनी है पहली वीडियो कैटलोनिया 2006 की है जहां कुछ स्पैनिश हाइकर्स रात के टाइम पर जंगल में जा रहे थे और उनका नाइट वीजन कैमेरा आन था तब उन्होंने कुछ ऐसा भयानक क्रियेचर उस जंगल में देखा जो कैमेरे में भी कैद हो गया और अभी मैं वही वीडियो प्ले करने वाला हूँ और ऑंगल शयाँ हूँ यहाँ पर हम किसी अंजान क्रियेचर को देख सकते हैं अब अगली वीडियो में एक लड़की अपने मा के साथ अपने घर में होती है तभी अचानक से उनकी घर की लाइट से लिजाती है और उनके घर में से कुछ अजीब आवाज आ रही होती है जबकि घर में उन दोनों के सिवा और कोई भी नहीं होता फिर वो लड़की for some security reasons अपने mobile का camera on करती है ताकि अगर उनके साथ कुछ गलत होता है तो उनके पास एक proof तो हो अब मैं आपको उस लड़की की record की हुई वीडियो clip दिखाता हूँ वो दोनों यह देखती है कि उनके बात्रूम में से किसी लड़की की रोने की आवाजे आ रही होती है इस पॉइंट पर वो दोनों काफी डर चुकी थी वो लड़की इनसे हल्प मांग रही थी फिर वो लड़की अच्छानक से दर्वाजा पीटने लगती है जो लड़की वीडियो निकाल रही होती है वो हिम्मत करके उस दोर को खोलने का सोचती है जो की भारसी बंद होता है और उसकी मॉम उसे यहां से चलने के लिए कहती है क्योंकि उन्हें काफी डर लग रहा था और उन्हें यहां कुछ ठीक नहीं लग रहा था और जो लड़की वीडियो निकाल रही होती है वो कहती है कि शायद अंदर कोई छोटी लड़की फसी है और उसे हमारी मदद चाहिए फिर वो डोर ओपन कर देती है लेकिन अंदर कोई नहीं होता पर बात्रूम के डोर पर अंदर से हेल्प में लिखा होता है जिसे देखकर वो दोनों काफी डर जाती है तब यो डोर अचानक से बंद हो जाता है अब तो उन्हें लगता है कि उन्होंने शुरुआत में ये डोर खुलकर गलती कर दी उन्हें या से भाग जाना चाहिए था पर फिर वो डोर खुदी खुल जाता है और उनके घर की लाइट भी आ जाती है पर ये इंसिडेंट उनके लिए काफी खौफनाग था अब अगला वीडियो रश्या का है जहाए एक आदमी अपने पेट डोग को घर के पासवाले जंगल में गुमाने के लिए लाया था और अच्छनक से उसका डोग अजीब हरकते करने लगता है वो इदर उदर भागने लगता है तब ही आदमी अपने सामने कुछ ऐसा देखता है जिससे इसके होश उट जाते है जंगल में एक लड़की हवा में अजीब ढंग से उड़ रही होती है या फिर फ्लोट कर रही होती है उसके साथ एक औरत भी होती है इसके डोग के आवास के कारण वो दोनों आसे भाग जाती है और ये काफी अजीब था मतलब जंगल में कोई अगर ऐसा देख ले तो वापस वो वहाँ जाने के हिम्मत भी ना करे अब आप जो देखने वाले हैं वो एक रियल गटना है जो कि एक एलिवेटर के कैमेरे में कैद हो गई थी ये जो स्क्रीन पर आप लड़की देख रहे हैं इसका नाम है एलिसा लैम जिसकी 2013 में मौत हो चुकी है और इसकी बॉड़ी ये जिस होटल में रहती थी उसी होटल के टैंकी में से मिलिये और उसके मरने से पहले की ये उसकी आखरी वीडियो है जिसमें ये आजी भरकते करती होए रिकॉर्ड होई है जिसके उपर अल्रीड यूटूप पे काफी वीडियो भी बनी है अगर आपको डिटेल में पूरी स्टोरी जाननी है तो आप उनकी वीडियो को देख सकते हैं बाकी ये रही वो क्लिप चाहपर वो अजिब धंग से एलिवेटर के बटन्स दबा रही है और एलिवेटर का डूर बंदी नहीं हो रहा मानो उसके सेंसर्स ने किसी को वाड डिटेक्ट किया हो फिर वो यहां हवा में किसी से बात्य करती है चोकि दिखाई भी नहीं दे रहा क्लिप में थोड़ा आगे वो तेरने की एक्टिंग भी कर रही है मानो उसे पता हो कि आगे क्या होने वाला है क्योंकि वो टैंके में डूप कर ही मरी है तो दोस्तों आज का वीडियो यही पर खत्म होता है अगर आपको ऐसे वीडियोस देखने है तो आप मुझे कमेंट कर सकते है बाकि इस चैनल पे मूवी एक्स्प्लेन के वीडियोस तो आती रहेंगी तो अगर आपको इस वीडियो पे मेरी मैनत पसंद आई है तो एक लाइक करे और चैनल पे अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करे